In the name of Allah who is the most beneficent and the most merciful, I hope that you are in a good best health and spirit. This is me AbdulRehman Yaseen. बात करेंगे constitutionofpakistan 1973। 1973 के आर्टिकल को हम पढ़ेंगे। आर्टिकल 18 से 23 तक पढ़ेंगे। आर्टिकल 18 से 23 तक आइन क्या कहता है, कैसे कहता है, क्यों कहता है, all about that what discuss in this video. So बिला तख़ीर अपनी गुफ्तगू का करते हैं आगाज़। सबसे पहले हम पढ़ेंगे आर्टिकल 18। आर्टिकल 18 को पहले रीड कर लेते हैं, उसके बाद इसका पोस्टमार्टम कर लेते हैं। आर्टिकल 18 क्या कहता है? फ्रीडम ऑफ ट्रेड, बिजनेस और प्रोफेशन, यानी कि आज़ाद हैं आप किसके लिए? प्रोफेशन, प्रोफेशन के लिए, पेशे के लिए आज़ाद हैं आप। आज़ाद हैं किसके लिए? बिजनेस के लिए, कारोबार के लिए आज़ाद हैं आप। आज़ाद किसके लिए? आप तजारत के लिए आज़ाद हैं। इसको पढ़ते हैं। Subject to the such qualification if as if any as may be prescribed by law. कुछ तज-, कुछ क्वालिफिकेशन है जो किसने तज-, तजवीज़ की हैं, जो लॉ ने तजवीज़ की हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे। आगे पढ़ते हैं। एवरी सिटीज़न, हर शहरी, हैव द राइट, हर शहरी के पास राइट है, एंटर, वो दाखिल हो गए इसमें, एनी लॉफुल प्रोफेशन और ऑक्यूपेशन, किसी भी कानूनी लॉफुल, इलीगल ना हो, अनलॉफुल ना हो, लॉफुल हो, लॉफुल पेशे में या कारोबार में वो दाखिल हो सकता है। And conduct to the any lawful trade और बिजनेस, और किसी भी लॉफुल ट्रेड और बिजनेस को वो रन कर सकता है, चला सकता है। ये कौन कहता है? ये आइन कहता है, आर्टिकल 18 कहता है। आर्टिकल 18 का क्लोज इसका जो है ना, आ, आ, 18 ए कहता है, 18 ए को पढ़ते हैं। The regulation of any trade और प्रोफेशन बाय लाइसेंसिंग सिस्टम, कि किसी भी बिजनेस या ट्रेड को चलाया जाएगा किसके ज़रिए? लाइसेंसिंग सिस्टम के ज़रिए। कोई रेस्टोरेंट है तो उसके पास भी अपना वो प-, पंजाब फूड अथॉरिटी का लाइसेंस होता है। अगर वो कोई क्लिनिक है तो उसके पास भी जो है ना लाइसेंस होता है, यानी कि लाइसेंस होता है तो लाइसेंस ज़रिए सिस्टम चल रहा है, तो यही सिस्टम है, वो यही बताया जा रहा है यहाँ पर। बी पढ़ते हैं, eighteen, eighteen B, the regulation of trade, commerce और industry in the interest of the free competition. आप आज़ाद हैं किसके लिए? कि आप जिसके चाहे मर्जी मुकाबले में क्या करें, आप, अ, ट्रेड करें, बिजनेस करें, ठीक है। आपको रोका नहीं है कि फ़लाँ के मुकाबले में आप नहीं कर सकते, हाँ फ़लाँ के मुकाबले नहीं, नहीं, आप जिसके चाहे मर्जी मुकाबले में क्या करें, बिजनेस करें, ट्रेड करें, प्रोफेशन अपनाएं, तो आपको कोई रोक टोक नहीं है। आगे रोक टोक आने लगी है सी में, एटीन सी को पढ़ते हैं। The carry on by the federal government or the provincial government or by a corporation controlled by such government of a trade, business, industry or service or exclusion complete or partial of the other person. सूबाई हुकूमत चाहे, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, हाँ, फेडरल हुकूमत चाहे, यानी कि वफाकी हुकूमत, भाई वफाकी हुकूमत चाहे या सूबाई हुकूमत चाहे, वो अगर चाहे तो किसी भी ट्रेड को, किसी भी बिजनेस को अपने तक महदूद रख सकती है। मिसाल के तौर पर सर, सर मिसाल दे दें, मिसाल दे देता हूँ मैं आपको। मिसाल के तौर के ऊपर बिजली का बनाना और बिजली को बेचना, क्या हर कोई ये काम कर सकता है पाकिस्तान में? नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि इसको हुकूमत ने अपने स्टेट ने अपने तक महदूद रखा हुआ है। रेलवे का कारोबार, स्टेट ने अपने तक रखा हुआ है। यानी कि कोई भी वो कारोबार, कोई भी ट्रेड जिसको चाहे फेडरल या प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपने तक महदूद रख सकती है, ये हमारा एटीन सी कहता है। रिस्ट्रिक्शन लग गई। आर्टिकल 19 पढ़ते हैं, freedom of speech. Oh my God, सबसे बड़ा मसला मेरे पाक, मेरे मुल्क का freedom of speech. I think there is no freedom of speech. सच बोलो और जेल जाओ। अब इस पर बात करूँगा एक पूरा लेक्चर बनाकर कि कौन सी वो सच्चाई हैं जिस जो आप बोलें और तो आप अंदर जाएंगे। उस पर भी फ़िलहाल लेक्चर दे रहा हूँ मैं ये एक तलबा को, उस पर मैं इस लेक्चर रिकॉर्ड करूँगा, बताऊँगा कि आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच कहाँ कहाँ आपको जो है ना वो है ही नहीं फ्रीडम ऑफ स्पीच। खैर आवाज़ें तो दबाई जाती हैं, इवन सहाफ़ी हो, वो अरशद शरीफ हो, कोई भी हो, कत्ल किए जाते हैं। जो सच बोलेगा जेल जाएगा। आइए पढ़ते हैं, freedom of speech etcetera. Every citizen, हर शहरी, shall have the right of freedom of speech and expression and shall be the freedom of press subject to the any reasonable restriction imposed by the law in interest of the glory of Islam. आप आज़ाद हैं बोलने के लिए, आप आज़ाद बोल लें, आप आज़ाद बोलें। खैर जो आइन के तहत सिर्फ हम वो पढ़ेंगे। आप आज़ाद हैं किसके लिए? बोलने के लिए। लेकिन आज़ाद न, लेकिन आप नहीं बोल सकते, किसके खिलाफ नहीं बोल सकते? ग्लोरी ऑफ इस्लाम, इस्लाम के खिलाफ आप बात नहीं कर सकते। एक दूसरी चीज़, आप नहीं बोल सकते किसके खिलाफ? सिक्योरिटी के खिलाफ। आप डिफेंस के खिलाफ, डिफेंस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ नहीं बोल सकते। आप लॉ अमन आमा के खिलाफ नहीं बोल सकते। आप friendly relation with the foreign states, जिन दोस्त ममालिक हैं आपके, आप नहीं बोल सकते, चाइना के खिलाफ आप नहीं बोल सकते क्योंकि उनके साथ आपके ताल्लुकात हैं, दोस्ताना ताल्लुकात हैं, आप उनके खिलाफ नहीं बोल सकते। पब्लिक ऑर्डर, अमन आमा के खिलाफ नहीं बोल सकते, डिफेंस के खिलाफ, उसके बाद मोरालिटी के खिलाफ नहीं बोल सकते, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के खिलाफ आप नहीं बोल सकते। ठीक है जी, ये वो चीज़ें हैं जिनके खिलाफ आप नहीं बोल सकते। इसके अलावा आप आज़ाद हैं बोलने के लिए। नाइनटीन ए को भी पढ़ लेते हैं। In right to information, right to information, every citizen shall have the right to the access information in all matter of public importance. एक अहम चीज़ है public importance, subject to regulation restriction imposed by the law. यानी कि आप इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं पब्लिक इंपॉर्टेंस। ये नहीं है कि आप किसी के अब आप रात को कॉल करें जी सर क्या हो रहा है आपके घर, ऐसा नहीं है। पर not private word, word the public. आप पब्लिकली जो पब्लिक की जो इंफॉर्मेशन है आप एक्सेस कर सकते, जितना भी मीडिया है ये किसके ज़रिए चलता है, ये इसी आर्टिकल के ज़रिए चलता है, ठीक है। लेकिन आप किसी के निजी मामलात को रखने का हक हासिल नहीं है कि आप किसी को बारह बजे किसी के हाँ फ़ोन करके कहें जी बताएं क्या हो रहा है, ये पूछे कि हु आर यू, आपको पूछ रहे हैं, आप कहिए मेरे पास राइट है। कौन सा राइट है? नाइनटीन ए का राइट है। राइट नाइनटीन ए कहता है कि आपको राइट हासिल है कि आप किसी की जो है ना वो मालूमात को एक्सेस कर सकें, तो ये चीज़ नहीं है, ठीक है। ये private, not word use the private word use हुआ है जो वो पब्लिक, ठीक है। तो पब्लिकली पब्लिक की जो मामला मालूमात हैं वो आप हासिल कर सकते हैं। लेकिन उसके अंदर भी अगर लॉ ने किसी के ऊपर ड्यूटी रिस्ट्रिक्शन इंपोज की है तो आप उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं ले सकते। आप आई एस आई आपको इन्फॉर्मेशन नहीं देगी भाई। नादरा, नादरा के अंदर हमारी प्राइवेट सबकी इन्फॉर्मेशन पड़ी हैं, आपकी पड़ी हैं, तो नादरा नहीं दे सकती। जिसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन इंपोज किया किसने, लॉ ने रिस्ट्रिक्शन इंपोज किया, तो आप उसकी मालूमात हासिल नहीं कर सकते। इसके अलावा आप हासिल कर सकते हैं।
आपको राइट है कि जी आपका लीडर किसको, किस लीडर को कहाँ, किस जेल में रखा हुआ है, आपके पास राइट है। आर्टिकल ट्वेंटी पढ़, ट्वेंटी पढ़ते हैं, freedom of profess, profess religion to the and manage religious institution. आप आज़ाद हैं किसके लिए? प्रोफेस, दावा करें किसी मज़हब का, आप आज़ाद हैं कि आप जिस मज़हब का दावा किया आप अपने मज़हब के इंस्टीट्यूट, आप मजहबी इदारे खोल सकते हैं, आप आज़ाद हैं। अच्छा पढ़ते हैं इसको, सब्जेक्ट टू द लॉ, कानून के ताबे, जहाँ जहाँ subject to the word use हुआ है ना, इसका मतलब है कि कानून के ताबे, कानून के, कानून से ऊपर जाओगे तो फिर जकड़े जाओगे। सब्जेक्ट टू द लॉ, कानून के ताबे, पब्लिक ऑर्डर, अमन अमा के ताबे, एंड मोरालिटी, अखलाकियात के ताबे। Every citizen shall have the right to profess, हर शख्स के पास राइट है वो दावा करे, प्रैक्टिस, अमल करे, प्रोपोगेट, तबलीग करे, किसकी? हिज रिलीजियस, अपने मज़हब की, वो चाहे हिंदू है, वो सिख है, वो मुसलमान है, कोई भी। लेकिन पाकिस्तान में एक आइन के अंदर ये चीज़ ऐड है कि कादियानी अपनी मज़हब की जो है ना तबलीग नहीं कर सकते, इसके अलावा सभी लोग कर सकते। ट्वेंटी का क्लोज ये कहता है every, every citizen shall have the right to the profess, हर शख्स, हर शहरी के पास ये हक हासिल है कि वो क्या करे, दावा करे, हासिल है, हक हासिल है, प्रैक्टिस, वो अमल करे, हक हासिल है किसका, प्रोपोगेट, तबलीग करे, किसकी, हिज रिलीजियस, अपने मज़हब की। हक हासिल है कि वो अपने मज़हब की क्या करे, तबलीग करे, दावा करे, अमल करे। कोई भी मज़हब हो सकता है, वो सिख हो सकते हैं, ईसाई हो सकते हैं, हिंदू हो सकते हैं, मुसलमान हो सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर एक आइन के अंदर एक जो है ना वो शिक है कि कादियानी अपने मज़हब की तबलीग नहीं कर सकते। वो आगे चलते हैं, बी पढ़ते हैं, Every religious do-, denomination and every sect and therefore shall have the right to the establish, maintain and manage its religious institution. हर मजहब के हर फिरके के पास ये हक हासिल है कि वो क्या करे, एस्टेब्लिश करे, मेंटेन करे या मैनेज करे किसको, अपने मजहबी इदारों को। ओके हो गया सर। इक्कीस को पढ़ते हैं, इक्कीस क्या कहता है, safeguard against taxation for the purpose of any particular religious, no person shall be compelled to pay any special tax the proceed of which are to be spent on the propagation or maintenance of the any religion other than his own. भाई ऐसा नहीं होगा, ये आइन, आइन का ये आर्टिकल कहता है कि किसी शख्स को कंपेल नहीं किया जाएगा किसके लिए कि वो कोई स्पेशल टैक्स दे, वो जो टैक्स स्पेशल होगा वो किसी ऐसे मज़हब की तबलीग या मेंटेनेंस के ऊपर लगेगा, वो मज़हब जो उसका अपना नहीं है। भाई मैं मुसलमान हूँ, मुझसे स्पेशल टैक्स लिया जा, लिया जा रहा है किसके लिए, हिंदुइज़्म के लिए, उसकी तबलीग के लिए। उसकी भाई कोई हिंदू है, हिंदू से टैक्स लिया जा रहा है स्पेशल टैक्स के लिए कि जी हमने मुसलमानों की मज़हब की तबलीग करनी है या उसके हमें पैसे चाहिए, ऐसा नहीं होगा। किसी शख्स को कंपेल नहीं किया जाएगा कि दे टैक्स, ऐसा नहीं होगा, ये आइन कहता है। ट्वेंटी टू पढ़ते हैं, article twenty two, safeguard as to the educational institution is respect, is respect of religions, religion etcetera. A twenty two का सब आर्टिकल वन, नो पर्सन, यानी कि मज़हब के हवाले से तालीमी इदारों के तहफ़्फ़ुज़ात, इसका सब आर्टिकल वन पढ़ते हैं। No person attending any education institution shall be required to receive religious instruction. और पहले वो कहता है कि आप ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि आप किसी तालीमी इदारे के अंदर पढ़ते हैं, वो तालीमी इदारा जो कि आपके मज़हब से तसादुम है, to take part in any religious ceremony और अटेंड रिलीजियस वर्शिप, कि आप उनकी मजहबी त्यौहार को या मजहबी कोई वर्शिप आप उसमें पार्टिसिपेट करें, ज़रूरत नहीं है आपको। If such instruction ceremony और worship relate to the religious other than his own, कि मैं मुसलमान हूँ, हिंदुओं के स्कूल में पढ़ता हूँ, पाकिस्तान के अंदर हो, क्योंकि आइन पाकिस्तान का है, हिंदुओं का स्कूल है, मैं उसमें पढ़ता हूँ, मैं मुसलमान हूँ और मुझे कहें जी पढ़ो जी अपना बाइबल पढ़ो, पढ़ो जी अपना ये हमारी जो ईसाइयों की जो तबलीग शुरू हो रही है या कोई आ गया इसी त्यौहार में शामिल हो या वर्शिप में शामिल हो, तो मैं नहीं होऊंगा। आइन कह रहा है कि आप आज़ाद हो, चाहते हो तो हो, चाहते हो तो नहीं हो, ज़रूरी नहीं है। मैं मुसलमान हूँ, मेरे मैं मुसलमान स्कूल स्कूल या कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ और एक सिख भी हमारी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, तो सिख को लागू नहीं है कि वो हमारी इस्लामियात पढ़े या शब बारात आ गया तो वो उसको अंदर पार्टिसिपेट करे, वो आज़ाद है, वो नहीं करता तो ना करे, आइन कहता है ज़रूरत नहीं है। 22 article 22 sub article 2, in respect of any religious institution shall there shall be the no discrimination against any community in the granting or reception or concession in the taxation of in relation of taxation. किसी भी मजहबी इदारे के सिलसिले में टैक्स के सिलसिले में रियायत या छूट देने से किसी कम्युनिटी के साथ कोई भी इम्तियाजी सलूक नहीं किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप बैंकों में जाते हैं ना, आप टिक करते हैं सुन्नी शिया या मुसलमान, ठीक है, या फिर हिंदू, ऐसा नहीं है कि आप जो टैक्स है जो आप जो एक ऐसा ज़कात के तौर पर जा रहा है वो हिंदुओं पे लग जाए, या आपकी जो मज़हब का टैक्स है वो आपके मज़हब पे लगेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो, और एक चीज़ और कि जो है ना वो अपना ऐसा नहीं है कि सुन्नियों से चलो टैक्स ज़्यादा ले लिया और शियों से कम ले लिया, शियों से ज़्यादा लिया सुन्नियों से कम ले लिया, या मुसलमानों से ज़्यादा ले लिया हिंदुओं से कम ले लिया, हिंदुओं से ज़्यादा ले लिया या सिखों से कम ले लिया, सिखों से कम ले लिया या फिर क्रिश्चियन से ज़्यादा ले लिया, ऐसा नहीं होगा। ना किसको रियायत मिलनी है ना किसको छूट मिलनी है, वो मुसलमान है मुसलमान नहीं है, हिंदू है हिंदू नहीं है, सब इक्वल है। आगे चलते हैं, article 22 sub article 3 subject to the law, कानून के ताबे। No religious community or denomination shall have the prevent for the providing religious instruction for the people of the that community denomination in the educational institution maintained only by that community denomination. ऐसा नहीं है कि जो है ना वो किसी भी, हाँ, ऐसा नहीं है कि किसी भी फ़िरके को उस फ़िरके की तालीम देने से रोका जाए। किस नो रिलीजियस, किसी भी मज़हब को मना नहीं किया जाएगा कि वो अपने मज़हब की तालीम देने से रोके। हर मज़हब आज़ाद है, वो अपने मज़हब और अपने मज़हब के फ़िरके की तालीम दे सकता है, मज़हबी इदारे खोल सकता है। ये जो है ना वो थ्री का थ्री ये कहता है।
थ्री का क्लॉज बी कहता है no citizen shall have the denied admission to any educational institution. किसी शख्स को इस बुनियाद के ऊपर एडमिशन देने से डिनाई नहीं किया जाएगा किस, किस और रिसीविंग एड या कोई मदद या मदद स्कॉलरशिप की सूरत में हो सकती है, किसी भी सूरत में, फॉर द पब्लिक रेवेन्यू, यानी कि पब्लिक कोई कौमी ख़जाने से, ऑन द ग्राउंड ऑफ ओनली, यानी कि किसी शख्स को किसी तलीमी इदारे में एडमिशन या कोई अपना तलीमी इदारे से कोई स्कॉलरशिप मिल रही है या कोई मदद मिल रही है, लेने से नहीं रोका जाएगा इस बेस के ऊपर। किस बेस के ऊपर, किस बुनियाद के ऊपर? रेस, नस्ल की बुनियाद के ऊपर और मज़हब की बुनियाद के ऊपर या फिर कास्ट, ज़ात की बुनियाद के ऊपर या फिर पैदाइशी बुनियाद के ऊपर। इन चार चीज़ों पर किसको रोका नहीं जाएगा कि तू नहीं ले सकता, तू फलां या फलां, नहीं रोका जा सकता। इसका जी constitution of Pakistan 1973 article 22 का sub article 4। Nothing in this article shall prevent any public authority from making provision for the advancement of any socially or educationally uh, backward class of citizen. <clears throat> यानी कि अगर कोई पसमानदा इलाका है, कोई बैकवर्ड एरिया है, उस बैकवर्ड एरिया के लिए तालीमी निज़ाम बड़ा जो है ना वो लो क्लास है, तो उनके पास ये हक हासिल है कि वो ऐसी कोई शिक बना सकते हैं, कोई ऐसी प्रोविजन या कानून बना सकते हैं कि जिसके लिए, जिससे क्या हो कि आपका जो बैकवर्ड एरिया है उसमें तालीम एडवांसमेंट हो जाए, एडवांस्ड हो जाए, ठीक है। तालीम की बेहतरी के लिए, एडवांसमेंट के लिए कि आपको ना कोई शिक वहाँ प्रोविजन बना सकते हैं। ट्वेंटी, आर्टिकल 23 कहता है, आर्टिकल 23 कहता है provision as to the property, every citizen shall have the right to acquire, hold and dispose of property in the part of Pakistan, in the part of any Pakistan. आप आज़ाद हैं, किसके लिए आज़ाद हैं आप? आपके पास हक हासिल है कि आप हासिल करें, आप अपने पास रखें या डिस्पोज, तसर्रुफ कर दें, किसको? अपनी प्रॉपर्टी को। वो कहाँ है? इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में कहीं भी किसी भी सूबे में प्रॉपर्टी है आपकी, आप उसको रख सकते हैं, आप उसको, अ, तसर्रुफ कर सकते हैं या आप उसको हासिल कर सकते हैं, अक्वायर कर सकते हैं, आपके पास राइट हासिल है। Subject to the constitution of any reasonable decision imposed by law in the public interest. लेकिन अगर कोई कानून कोई अपना रिस्ट्रिक्शन इम्पोज करा तो उसके नतीजे में तो ली जा सकती है। मिसाल के तौर के ऊपर आपका घर है, आपके साथ जो है ना वो दुकान थी, घर में ही थी, और उसमें हमें खंभा लगना है जिसका टावर लगना है किसी बिजली का, तो उसका तो टैक्स तो आपको देंगे, किराया दे देंगे आपको, या कोई भी मामला तो हो सकते हैं। लेकिन अब वो कोई जो कि वहाँ पे सरकार आ गई है तो वो ले सकती है, या क्योंकि बहुत ज़्यादा जगीर है तो स्टेट किसी कानून के तहत आपसे इतनी स्टेट की इतनी स्टेट आप इतनी जगह तो आप रख नहीं सकते भाई, नहीं रखोगे ऐसे तो आप नहीं रख सकते, तो वो ले सकती है। कानून चाहे किसी कानूनी शिक के तहत ले सकता है, अदरवाइज़ आप आज़ाद हैं, आप आज़ाद हैं। आज हमने आर्टिकल 23 तक पढ़ा, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अब तक मुझे दीजिए इजाज़त। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। Thank you.